नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। जम्मू कश्मीर के राजौरी पुंछ में बीते दिनों आतंकवादियों ने सेना के दो वाहनों पर घात लगाकर जो हमले किए उसमें चार जवान शहीद हो गए, तीन घायल हैं, जिंदगी और मौत से संघर्ष कर रहे हैं। चारों शहीद सैनिकों की अपनी कहानी है जिसे सुनकर के किसी का भी दिल भर आएगा। शहीदों में उत्तराखंड के कोटद्वार के रहने वाले सैनिक गौतम कुमार भी शामिल हैं। 28 साल के गौतम कोटद्वार के शिवपुर आम पड़ाव के रहने वाले थे। वो 16 दिसंबर को ही छुट्टी से वापस ड्यूटी पर लौटे थे। अगले साल 11 मार्च को उनकी शादी होनी थी। गौतम के बड़े भाई राहुल कुमार ने के मुताबिक 21 दिसंबर की रात 12 बजे भाई की यूनिट से फोन आया कि वो शहीद हो गए हैं। जिस घर में सेहरा बांधने और शादी की तैयारियां चल रही थी वहां कोहराम मच गया। शहीदों में नवादा के वारिसलगंज प्रखंड स्थित नारो मुरार गांव के राइफलमैन चंदन कुमार भी शामिल हैं। घटना की सूचना घर वालों को फोन पर दी गई। सूचना मिलने के बाद घर वालों का रो रो करके बुरा हाल है। उनके घर में माता पिता के अलावा कुल तीन भाई हैं, एक बड़ा और एक छोटा। चंदन अपने परिवार के मझले भाई थे। चंदन के बड़े भाई का नाम जीवन कुमार है, वह पूरा घर संभालते हैं। छोटा भाई अभिनंदन गांव में ही राशन की दुकान चलाता है। चंदन ने 2017 में सेना में ज्वाइन किया था। उनकी शादी 18 महीना पहले बिहार के लखीसराय में हुई थी। चंदन बेहद गरीब परिवार से थे। पहले जब फोन आया तो सहसा किसी को यकीन नहीं हुआ और अब पत्नी से लेकर परिवार वाले सवाल पूछ रहे हैं कि हे विधाता, तूने ये क्या किया। घात लगाकर हुए इस हमले में कानपुर के सैनिक करण सिंह यादव भी शहीद हुए हैं। वे कानपुर शहर के चौबेपुर के भाऊपुर गांव के रहने वाले थे। आखिरी बार अगस्त में वो अपने घर आए थे। इसके बाद फरवरी में उन्होंने पिता से आने के लिए कहा था, लेकिन उनके आने से पहले ही घर में शहीद होने की सूचना आई। जैसे ही ये सूचना पहुंची, गांव में मातम छा गया। गांव के लोगों के मुताबिक करण सिंह छुट्टी पर जब भी गांव आते थे, गांव वालों को बड़ा प्यार और सम्मान देते थे। बहुत ही विनम्र स्वभाव के थे। करण सिंह के घर में उनके माता-पिता के अलावा एक भाई और दो बहनें हैं। उनकी शादी हो चुकी थी। करण की दो कम उम्र की बेटियां हैं। परिवार का कहना है कि शाम को फोन आया था, उनके पैर में गोली लगी है। पूरी बात नहीं बताई गई। बाद में पता चला कि वो तो देश के लिए शहीद हो गए हैं। मुठभेड़ में राइफलमैन रवि कुमार राणा भी शहीद हो गए, जिनका अंतिम संस्कार जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में उनके पैतृक गांव में सैन्य सम्मान के साथ किया गया। 26 साल के रवि सात साल पहले सेना में शामिल हुए थे। इनकी भी शादी होने वाली थी। जब उनका पार्थिव शरीर किश्तवाड़ पहुंचा तो उनकी मंगेतर गमगीन थी, दहाड़े मार रही थी। राइफलमैन रवि कुमार राणा के पिता किसान हैं। रवि के दो भाई हैं और उनके बड़े भाई भी सेना में हैं। वर्तमान में पंजाब में तैनात हैं। अंतिम संस्कार से पहले सेना, पुलिस और नागरिक प्रशासन के शीर्ष अधिकारियों ने रवि कुमार को अंतिम विदाई देने से पहले उनके पार्थिव शरीर पर पुष्पांजलि अर्पित की, लेकिन वहां का जो सीन था कोई भी देख करके दहल जाएगा, रूह कांप जाएगी। रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.